Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai design. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही सिंपल तरीके से four tucks plus lining blouse यानी कि अस्तर वाले blouse की सिलाई सीखने वाले हैं। बत्तीस साइज़ का blouse है। तो यहाँ पर हमने इसकी कटिंग आपको दिखाया था। तो देखो यहाँ पर जैसे हमने कटिंग किया था तो मेन फैब्रिक को हमने मेन फैब्रिक के उल्टे साइड में हमने अपना फ्रंट पार्ट का फैब्रिक रखा हुआ है, अस्तर वाला फैब्रिक, ठीक है। और बस उल्टे साइड में अस्तर वाला फैब्रिक रखने के बाद हमने पिन से सिक्योर कर लिया है। साइड साइड से हमने चारों साइड सिलाई लगा लिया है बड़ी बखिया से। अब इसके बाद जो हमने एक्स्ट्रा का फैब्रिक कट किया था उसको हम बिल्कुल अस्तर वाले फैब्रिक के बराबर से कटिंग कर देंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पर हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। बिल्कुल अस्तर वाले फैब्रिक के बराबर से ही चारों साइड हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये हमने यहाँ पर इसकी कटिंग कर लिया है, देख सकते हो। अब इसके बाद यहाँ पर इसको हमको बीच से अलग करना होगा क्योंकि यहाँ पर हम हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो दोनों साइड से हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे और बीच से इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर इसकी कटिंग कर लिया। अब इसके बाद दोनों साइड हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है, जो हमने बेल्ट का निशान लगाया था, और बस इस तरह से यहाँ पर इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये हो गया हमारा एक पार्ट। अब जैसे हमने इसको अलग किया सेम ऐसे ही दूसरे पल्ले को भी अलग कर लिया है। तो इस तरह से ये हमारे चार पल्ले के फ्रंट पार्ट में तैयार होते हैं। अब इनको एक एक करके जोड़ना है। तो पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम टक्स के निशान डाले थे जो, वहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। तो सबसे पहले नीचे वाला टक्स पकड़ेंगे ऐसे, और पकड़ने के बाद बस यहाँ पर हम ऐसे सिलाई लगा लेते हैं। तो देखो इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब जैसे हमने यहाँ पर एक टक्स बनाया ना, सेम ऐसे ही बाकी के बचे हुए तीनों टक्स को कंप्लीट कर लेना है। तो देखो जब भी हम टक्स पे सिलाई लगाते हैं तो डबल सिलाई ज़रूर चलाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा हो गया, चार टक्स कंप्लीट हो गए। अब इसके बाद यहाँ पर हम इस बेल्ट को जोड़ेंगे ऐसे करके। तो यहाँ पर इसको ऐसे पकड़ना है, पकड़ने के बाद बस यहाँ पर आगे की साइड थोड़ा सा कोना निकाल के रखना है इस तरह से, और बस यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए बेल्ट को पूरी को जोड़ देना है। तो देखो इस तरह से हमने यहाँ पर जोड़ दिया। अब इसको पूरा फैला लेंगे। फैलाने के बाद अब हम यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगाएंगे। इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। इसके बाद जो आगे की साइड का कपड़ा है उसे हम कट कर देंगे, कोना निकला हुआ था। तो ये हमारा एक पल्ला कंप्लीट हो गया। जैसे हमने इसको कंप्लीट किया है ना, सेम ऐसे ही दूसरा वाला पल्ला भी हम बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो चलो इसे भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर दोनों पल्ले कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पर हम हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो इसके लिए हमने जो अस्तर की पट्टियाँ कट किया था तो उनमें हमने जोड़ जोड़ लगा लिया है। अब जोड़ लगाने के बाद यहाँ पर हमने दो पट्टी कट की थी, एक घटवा एक बढ़वा पट्टी। तो बढ़वा पट्टी की साइड हमें अस्तर वाला फैब्रिक की पट्टी भी चाहिए। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसकी पट्टी डबल चाहिए, और जो हमारी घटवा पट्टी होती है उसके लिए सिर्फ एक पट्टी चाहिए होती है जो कि अस्तर की होती है। अब हम यहाँ पर आगे की साइड से ऐसे रखेंगे।
एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाएँगे, जो हम घटवा पट्टी बना रहे हैं। अब जो मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को करते हुए सिलाई लगाएँगे। इसके बाद फिर से इसको ऐसे अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे, हाथ से प्रेस करेंगे, फिर इसको अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम साइड साइड से बड़ी बखिया पे सिलाई लगा लेंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। ये हमने सिलाई लगा लिया। अब इसके बाद यहाँ पर इसको पूरा फैलाएंगे। फैलाने के बाद यहाँ पर जो हमारी ऊपर की साइड पट्टी है उसे हमें जो एक्स्ट्रा है उसे हमने कट कर दिया। इधर भी नीचे की साइड भी कट कर देना है। तो ये हमारी घटवा पट्टी बन के रेडी हो गई है। अब देखो चलो यहाँ पर हम लोग अब बढ़वा पट्टी बनाते हैं। तो बढ़वा पट्टी बनाने से पहले हमें सबसे पहले पट्टी को कंप्लीट करनी होती है। तो इसको हम इस तरह से ले लेंगे। मेन फैब्रिक और अस्तर वाला फैब्रिक दोनों लेंगे और मेन फैब्रिक के उल्टे साइड में अस्तर वाला फैब्रिक रखेंगे और यहाँ पर हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे। तो चलो यहाँ पर हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेते हैं।
तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को बिठा लिया है, मतलब कि जोड़ लिया है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा था उसे हमने कट कर दिया है। अब एक साइड से उसको हम इस तरह से थोड़ा सा फोल्ड करके एक बार सिलाई लगा लेंगे। ये हमने यहाँ पर पट्टी कंप्लीट कर ली है। अब जिधर साइड हमें लगानी है अपनी बढ़वा पट्टी तो उसको ले लेंगे blouse को और बस इस तरह से यहाँ पर रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। इसके बाद जो मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को करते हुए हाथ से प्रेस करेंगे और फिर से इस पट्टी को ऐसे फोल्ड करेंगे और हाथ से प्रेस करेंगे। इसके बाद फिर इसको सीधा करके ले लेंगे, ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। ये हमने सिलाई लगा लिया। इसके बाद जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसे हमें कट कर देना है बराबर से। तो ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया है। तो ये हो गई हमारी बढ़ुआ पट्टी और ये हो गई हमारी घटवा पट्टी। तो घटवा पट्टी और बढ़ुआ पट्टी हमारी कंप्लीट हो गई। इसके बाद यहाँ पर हम पाइपिंग बनाएंगे। तो पाइपिंग के लिए जो हमने औरेब पट्टी ली है, अपने मेन फैब्रिक की औरेब पट्टी लिया है और बस इस तरह से लेने के बाद चलो पाइपिंग कैसे बनाते हैं। तो औरेब पट्टी को हमने जो लिया है तो उल्टा साइड हमारा अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करना है और जो सीधा साइड है वो बाहर की साइड को है। और बस इस तरह से आगे से यहाँ पर हम इसे बराबर से कट कर देंगे। और ऐसे कट करने के बाद अब हम यहाँ पर इसको ऐसे रखेंगे पट्टी को और बस यहाँ पर एक बार का मार्जिन लेते हुए पूरे में सिलाई लगा लेंगे। जो आगे से पट्टी एक एक्स्ट्रा थी उसे हमने कट कर दिया है, फिर अंदर की साइड को फोल्ड करके सिलाई लगा दिया है। तो ये हमारी पट्टी जुड़ चुकी है। अब इसके बाद यहाँ पर कटिंग कर देंगे इस तरह से। तो ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लेना है। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे कट कर दिया। अब कट करने के बाद देखो जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को करेंगे और फिर इसको ऐसे अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे फोल्ड करा। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर ऊपर से हम सिलाई लगाएंगे।
तो बस यहाँ पर हम पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो देखो इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली, अपनी पाइपिंग बना ली है। अब ये पाइपिंग बनाने के बाद देखो, चलो अब हम दूसरी वाली पाइपिंग कैसे बनाएंगे वो सीखते हैं। तो इस तरह से जैसे हमने ये वाली पाइपिंग बना के रेडी करा है, सेम ऐसे ही दूसरी वाली पाइपिंग को भी बना लेना है। तो ये हमने दोनों पाइपिंग बना लिया। अब इसके बाद हम घटवा पट्टी को बढ़वा पट्टी के ऊपर इस तरह से उठा के रखेंगे और इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे पिन से सिक्योर कर लिया। ये हमारा आगे का पल्ला कंप्लीट हो गया है। अब चलो इसको हम साइड में रखते हैं। अब ले लेते हैं अपनी स्लीव्स। तो देखो हमने स्लीव्स तैयार करके रखी है, ये डिज़ाइन मैंने बनाया हुआ है। तो इतनी फिनिशिंग से मैंने डिज़ाइन बनाई है कि आप मतलब बिल्कुल भी मार्जिन उल्टे साइड भी नहीं दिखेगा। तो अगर आपको भी सीखना है तो मैंने इसकी वीडियो अपने इंस्टाग्राम पर शेयर किया है कि किस तरह से बनाया है, तो जाइएगा मेरे इंस्टाग्राम पर देख लेना। अब जो हमने स्लीव्स जैसे हमने तैयार किया अपने इंस्टाग्राम से देख लेना और देखने के बाद बस फिर इस तरह से यहाँ पर जैसे हमने तैयार किया, तैयार करने के बाद इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये हमने यहाँ पर फोल्ड कर लिया दोनों स्लीव्स को। अब ऐसे फोल्ड करने के बाद यहाँ पर आगे की साइड फिटिंग का नाप डालेंगे। तो यहाँ पर हम फिटिंग का नाप डाल देते हैं, जो भी हमारा यहाँ पर फिटिंग साइड हो। तो हमने डबल करके इस तरह से फिटिंग का नाप डाला है, जो भी आपका साइज है वो इसी हिसाब से। बस इसके बाद यहाँ पर दोनों में बराबर बराबर से निशान लगा देना है। अब जो हमने यहाँ पर फिटिंग का नाप डाला वहीं से हम कोने की साइड को इस तरह से लाइन खींच देंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पर भी लाइन खींच लेनी है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया है। अब इसी लाइन के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो देखो इस तरह से हमने यहाँ पर दोनों साइड सिलाई लगा लिया है दोनों स्लीव्स में। अब इसके बाद इसको पूरा सीधा करके ले लेंगे। ये हमने दोनों स्लीव्स सीधी करके ले लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपना blouse ले लेंगे। तो देखो यहाँ पर हमारा फ्रंट पार्ट हमने अभी तैयार किया, बैक पार्ट आपको दिखाते हैं। बैक पार्ट की डिज़ाइन भी मैंने आपको इंस्टाग्राम पर बताया है, सिखाया है। जिसने भी फॉलो किया है वो देखा होगा, जिसने फॉलो नहीं किया तो जाकर फॉलो कर लो और वीडियो भी देख लो जाके कि बैक नेक मैंने कैसे तैयार किया है। तो मेरे और मैंने इसका वीडियो full tutorial मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे भी अपलोड किया है इसकी डिज़ाइन का, बैक नेक का। तो बस वहाँ से देख लेना। अब जैसे हमने तैयार कर लिया था उसी तरह से लेना है और फ्रंट और बैक को दोनों को ऐसे बराबर से रखना है और शोल्डर जोड़ लेना है। दोनों की शोल्डर हमने जोड़ लिया। अब ये शोल्डर जोड़ के लेने के बाद यहाँ पर हम इसको अच्छे से रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर हम फिटिंग डालेंगे और नीचे की साइड यहाँ पर फिटिंग डालेंगे। तो सीने का नाप डालेंगे तो जो भी हमारा सीने का साइज़ है उसको यहाँ पर निशान डाल देना है। जैसे बत्तीस है तो बत्तीस का हाफ करके निशान लगाएंगे सोलह। तो आपका जो भी आए, जो भी साइज़ है उसको हाफ करके निशान लगाना है। सेम ऐसे ही कमर का नाप डालना है तो जो भी टोटल कमर है कमर का हाफ करके निशान लगाना है। मेरी यहाँ पर जो blouse है उसका कमर है छब्बीस, छब्बीस का हम आधा करेंगे तेरह, तेरह इंच पर निशान लगाएंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पर हम निशान लगा लेते हैं दोनों साइड, कमर का, सीने का। और जो हमने कमर और सीने का निशान डाला है उन दोनों को निशानों को ऐसे मिलाते हुए एक लाइन खींच देंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पर एक दोनों निशानों को लाइन मिलाते हुए खींच देना है दोनों साइड ही। तो बस इस तरह से यहाँ पर हम लाइन खींच लेते हैं।
तो ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया। अब लाइन खींचने के बाद इसी लाइन के ऊपर हम यहाँ पर सीधी लाइन पे जो हमने लाइन ड्रॉ किया है उसी के ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। सेम तरीके से दूसरे साइड भी हम यहाँ पर सिलाई लगा लेना है। अब ये सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा है हमारा फ्रंट पार्ट का कपड़ा उसको हम इस तरह से कट कर देंगे। और कट करने के बाद अब जो हमारा बैक साइड का कपड़ा है उसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद फिर से इसको अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे और ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो चलो यहाँ पर भी हम सिलाई लगा लेते हैं। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब सेम तरीके से दूसरे साइड भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमने दोनों साइड सिलाई लगा लिया। अब इसके बाद यहाँ पर हम स्लीव्स जोड़ेंगे। तो स्लीव्स जैसे हमने तैयार किया उनको ले लेंगे और हाफ इंच जो ऊपर की साइड डाउन है वो हमारी मतलब देखो blouse को उल्टा करके लेना है, स्लीव्स को सीधी करके लेना है। उसके बाद हाफ इंच ऊपर की साइड डाउन वाला रखना है और इस तरह से स्लीव्स पता करनी है कौन सी किधर की है। अब ये पता करने के बाद स्लीव्स को हम अपने आर्म होल के अंदर ऐसे डालेंगे और इस तरह से डालने के बाद यहाँ पर दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। तो देखो इस तरह से दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर है। अब हम यहाँ पर कोना कैसे बनाएंगे, तो देखो जो हमारा मार्जिन है ना blouse वाला उसको हम इस तरह से तीरा बना के ऐसे फोल्ड करेंगे और उंगली से दबा के ऐसे रखेंगे। और जो हमारा blouse जो हमारा स्लीव्स वाला मार्जिन है उसको इस तरह से उसके अपोजिट साइड तीरा बना के फोल्ड करेंगे, पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो चलो पूरे में हम सिलाई लगा लेते हैं। तो बस यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हम पूरे में यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। ये हमने यहाँ पर पूरे में हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लिया है। तो ये हमारी हो गई एक स्लीव्स। अब जैसे हमने ये वाली स्लीव्स बनाई है सेम तरीके से दूसरी वाली स्लीव्स को भी जोड़ लेना है। तो जैसे हमने ये स्लीव्स जोड़ा है सेम ऐसे ही दूसरी स्लीव्स भी हम जोड़ लेते हैं। चलो यहाँ पर हमने दोनों स्लीव्स जोड़ लिया है। अब इसके बाद नीचे का फोल्ड करेंगे। तो नीचे का फोल्ड करने के लिए हमने बैक पार्ट तो पहले से तैयार करके रखा है, लेकिन फ्रंट को जो मतलब फोल्ड करना है तो इसको पहले हम बराबर से दोनों को बराबर कर लेंगे दोनों साइड। तो इस तरह से हमने यहाँ पर बराबर कर लिया। जो ऊपर नीचे था उसे हमने कट कर दिया। जो हमने पिन लगा के रखा था उनको निकाल देना है। ये हमने यहाँ पर पिन निकाल दिया। अब ये पिन निकालने के बाद इसको पूरा फैला लेंगे। फैलाने के बाद देखो इस तरह से फैलाने के बाद जो हमारा मार्जिन है उसको हम फ्रंट पार्ट की साइड को करेंगे और फिर नीचे से इस तरह से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद फिर से इसको पूरा अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे। अब हम यहाँ पर बड़ी बखिया से सिलाई लगाएंगे। तो चलो बड़ी बखिया से यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब जैसे हमने इधर सिलाई लगाया है सेम ऐसे ही दूसरी साइड भी सिलाई लगा लेंगे। तो चलो अब हम इधर भी सिलाई लगा लिए हैं। देख सकते हो इस तरह से ये हमारा पूरा blouse बन के रेडी हो गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे हमारे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो जाकर फॉलो कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।